नमस्कार, स्वागत है आपका deswanews में और मैं आपके साथ राजनंदनी। देखिए, लोकसभा चुनाव खत्म हुए, नतीजे आए और जितने भी नवनिर्वाचित सांसद थे सभी ने शपथ ग्रहण कर ली है। अब शपथ ग्रहण करने के बाद अब जिम्मेदारी आती है जो नवनिर्वाचित सांसद बने हैं उनके ऊपर। लोगों ने उन्हें चुन लिया, अब उनकी जिम्मेदारी है उस क्षेत्र के विकास के लिए काम करना। ऐसे में हम आपको बता दें कि खगड़िया से नवनिर्वाचित सांसद rajesh varma social media site पर पोस्ट करते हैं और काफ़ी ज़्यादा तारीफ में chirag paswan के। आपको बता दें कि एलजेपीआर के सुप्रीमो और केंद्रीय मंत्री chirag paswan के नेतृत्व में जो एलजेपीआर के चार सांसद नवनिर्वाचित सांसद बने हैं वो सभी काफ़ी ज़्यादा खुशी महसूस कर रहे हैं। हम आपको बता दें कि rajesh varma जो कि खगड़िया से नवनिर्वाचित सांसद है, उन्होंने chirag paswan के बारे में बोला है कि मैं काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ, गर्व महसूस कर रहा हूँ कि मैं chirag paswan जो हमारे नेता हैं, एक फैमिली मेंबर, एक परिवार के सदस्य की तरह हम लोगों का ध्यान रखते हैं। इतना ही नहीं, हम आपको बता दें कि खगड़िया के विकास को लेकर जो rajesh varma है अभी से ही काफ़ी ज़्यादा एक्टिव मोड में नज़र आ रहे हैं। वो सदन में जाते हैं, वहाँ पे उन्होंने बोला कि chirag paswan से उनकी मुलाकात होती है और सिर्फ chirag paswan से ही नहीं और भी तमाम मंत्रीगण थे जिनसे उन्हें उन्होंने मुलाकात की। और मुलाकात की किस विषय में हम आपको बताते हैं, उन्होंने मुलाकात की खगड़िया के विकास को लेकर। उन्होंने बोला कि मैं खगड़िया के विकास के लिए अभी से ही लग गया हूँ। और इतना ही नहीं, उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कुछ पोस्ट भी किया है, हम आपको वो भी दिखाते हैं। आज हमारे नेता और भारत सरकार के माननीय मंत्री आदरणीय श्री chirag paswan जी से मंत्रालय में हम सभी सांसदों की मुलाकात हुई, जहां न केवल इन्होंने क्षेत्र की तमाम समस्याओं के निवारण के संबंध में हम लोगों को मार्गदर्शन दिया, बल्कि सभी विभाग के माननीय मंत्री जी के सहयोग की भी बात कही। इस दौरान खगड़िया में मक्के पर आधारित उद्योग को लेकर भी विस्तृत चर्चा हुई, जिसको लेकर निर्देश मिला है, जिसकी प्रक्रिया को आगे सुनिश्चित किया जाएगा। हम सभी गर्व महसूस करते हैं कि पहली बार सांसद के रूप में हमें हमें ऐसे नेता के नेतृत्व में काम करने का अवसर मिल रहा है, जो परिवार के सदस्य की तरह हम लोगों का मार्गदर्शन करते हैं, chirag paswan. तो आपने देखा किस तरीके से जो खगड़िया के नवनिर्वाचित सांसद हैं rajesh varma, वो काफ़ी एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करते हैं chirag paswan की तारीफ में। और हम आपको बता दें कि काफ़ी ज़्यादा जोश और उमंग देखने को मिल रहा है rajesh varma में और काफ़ी ज़्यादा एक्टिव मोड में भी नजर आ रहे हैं। अभी से ही अपने क्षेत्र के बारे में, विकास के बारे में उन्होंने काम करना और सोचना शुरू कर दिया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। हमें दे इजाज़त, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए deswanews। धन्यवाद।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।